नमस्कार, आप देख रहे हैं aaj tak, आपके साथ मैं हूँ Anjana Om Kashyap. वक्त Halla Bol का है और आज मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष के उस बयान पर चर्चा होगी जिसके बाद विपक्ष में एक बड़ा तूफान आ गया है। जी हां, मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि 2024 में कांग्रेस की अगुवाई में देश में सरकार बनेगी, लेकिन क्या अन्य विपक्षी दल इस अगुवाई को मानने को तैयार हैं? Rahul Gandhi ने कहा है कि ममता बनर्जी बी टीम बनके काम कर रही हैं बीजेपी की। ममता बनर्जी और उनके नेता पहले ही से प्रधानमंत्री पद के लिए उनकी दावेदारी ठोक रहे हैं। वो बार-बार दिल्ली आती हैं, दक्षिण भारत में जाती हैं, महाराष्ट्र पहुंचती हैं, अलग-अलग पार्टी के नेताओं से मिलती हैं। दूसरी तरफ Nitish Kumar, वही शख्स जो एक बार फिर से लामबंदी कर रहे हैं विपक्षी एकजुटता के लिए। केसीआर जो Rahul Gandhi को स्वीकारने को तैयार नहीं है, लेकिन गैर कांग्रेसी विपक्षी एकजुटता की बात करते हैं। ऐसे में सवाल ये कि 2024 में क्या विपक्ष बिना किसी चेहरे के मोदी को चुनौती दे पाएगा? सवाल नंबर दो, क्या विपक्षी एकजुटता ऐसी बने रहेगी ताकि भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त दी जाए? क्या मोदी वर्सेस ऑल हो पाएगा 2024 में? तालियों के साथ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, क्योंकि आप लोग हमारे साथ चर्चा में शामिल होंगे। गौरव भाटिया, राष्ट्रीय प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के, तालियों के साथ उनका स्वागत कीजिए। सुरेंद्र राजपूत जी, तालियों के साथ स्वागत कीजिए, कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता। हमारे साथ अब निजेश अवस्थी जी पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर जुड़ रहे हैं। घनश्याम तिवारी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, समाजवादी पार्टी के नेता। लेकिन इससे पहले कि आगे बढ़े, क्या है दावेदारी, क्या है जवाब, देखिए।
Prime Minister Modi and the BJP RSS regime has relentlessly captured and subverted every single institution. It ruthlessly silenced any voice of opposition.
Bharat अपने सबसे कठिन दौर से गुजर रहा है। नफरत के माहौल में देश के सामाजिक माहौल बिगाड़ दिया है और यही नहीं, ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स, सारे एजेंसीज को, चुनी हुई सरकारों को गिराया जा रहा है।
कोई काम नहीं करते हैं, हर चीज पर कब्जा किए हुए हैं। यहाँ कितनी बड़ी संख्या में पत्रकार मित्र उपस्थित हैं, कितनी बड़ी संख्या में है बेचारे, सब रिकॉर्ड कर लेंगे, लेकिन होगा क्या? सब पर कब्जा कर लिया है। अरे आप तो एक आध बार आपका छप जाएगा, लेकिन बाकी सब उन्हीं का छपता रहता है और कुछ से कुछ बोलते रहते हैं।
कोई भी काम देश के हित में नहीं कर रहे हैं, लेकिन कहीं जाएँगे कुछ से कुछ बोलते हैं।
अब समय आ गया है नरेंद्र मोदी की सरकार को जाने का, विदाई होने का। ये पक्का है, ये बिहार का ये आह्वान है, ये महागठबंधन का ऐलान है। चौबीस के चौबीस के चुनाव में पूरा मजबूती के साथ रिजल्ट देना है और बिहार देश को उस पर असर होना।
अगर सोनिया गांधी की पार्टी को जनता वोट नहीं देती तो चुनाव आयोग गड़बड़ है। अगर उनको मीडिया कवरेज नहीं देता तो मीडिया गड़बड़ है। अगर कोर्ट ने उनकी बात नहीं मानी तो कई बार उनके पुत्र कोर्ट पर भी नाराजगी प्रकट करते हैं। तो आज उनके भाषण में कभी अपने अंदर झांक कर देखने की कोई ईमानदार कोशिश दिखाई नहीं पड़ी कि कांग्रेस पार्टी आज यहाँ कैसे पहुँच गई।
तो किसकी दावेदारी में कितना दम? पहला सवाल गौरव भाटिया जी आपसे, क्योंकि मल्लिकार्जुन खड़गे कह रहे हैं कांग्रेस की अगुवाई में 24 की सरकार बनेगी और देश के गृह मंत्री कह रहे हैं कि कांग्रेस दूरबीन से भी नजर नहीं आएगी 24 में, कैसे, किस दम पर?
देखिए, सबसे पहले तो एक बात कहूँगा कि यशस्वी प्रधानमंत्री जी के लिए अगर कहेंगे कि कबर खुदेगी तो कबर किसकी खोदेगी जनता, ये 2024 में पता चल जाएगा। दूसरी बात, एक बात बिल्कुल स्पष्ट हो गई है, अकेले कांग्रेस पार्टी में दमखम नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी से टक्कर ले सके। कभी बड़ी पार्टी होती थी अंजना जी, कहते थे तुम्हें पाँच सीटें दूँगा, तुम्हें दस दूँगा, साथ आना है आओ वरना जाओ। अब कहते हैं भगवान के नाम पे पाँच सीटें दे दो वरना काम नहीं चलेगा। उत्तर प्रदेश में यही हुआ था, उत्तर प्रदेश में यही हुआ था। दूसरा प्रश्न जनता पूछ रही है, एक तरफ हिमालय पर्वत की तरह ऊँची शख्सियत वाले नरेंद्र मोदी जी, विश्व में डंका बज रहा है, नरेंद्र मोदी जी का नहीं केवल भारत का डंका बज रहा है। दूसरी तरफ मारियाना ट्रेंच गड्ढा, पूरी पृथ्वी में सबसे बड़ा जो गड्ढा है सबसे नीचे वो मारियाना ट्रेंच है, वो है। इनका लीडर कौन है? मंडे को शरद पवार, ट्यूसडे को ममता बनर्जी, वेंसडे को अखिलेश यादव, थर्सडे को उद्धव ठाकरे, फ्राइडे को केसीआर और, और संडे को कोई काम नहीं होता है Rahul Gandhi. तीसरी बात, मुद्दों की बात करेंगे। मुद्दा तो यह है जो कभी नहीं हुआ वो मोदी जी ने करके दिखाया। मोदी है तो मुमकिन है। अनुच्छेद 370 चाचा नेहरू घिसते रहे, घिस नहीं पाए। नरेंद्र मोदी जी आए, हटा के दिखा दिया। कश्मीर अखंड जो है आज हिस्सा है भारत का। राम मंदिर, ओ राम मंदिर बनाएँगे, तारीख नहीं बताएँगे। नहीं, राम मंदिर भी बनाएँगे, तारीख भी बताएँगे और तुमको भी बुलाएँगे। तीसरा, सीएए, सीए अभी तक मनमोहन सिंह जी कहते थे इस देश के संसाधनों पे पहला हक अल्पसंख्यकों का, मुसलमानों का है। मोदी जी आए, तस्वीर बदल दी, सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास और सबका विश्वास। ये मुद्दों पे हमसे लड़ेंगे। मैं आपको बता रहा हूं, डबल डिजिट आ जाए ना, बहुत बड़ी बात है। इतने अंडे लाए हैं, फिर से कहूंगा, पोल्ट्री फार्म खोले, ऑमलेट बनाए, काम चल जाएगा कांग्रेस पार्टी का।
सुरेंद्र राजपूत जी जवाब दीजिए। देखिए बहुत मुश्किल चुनौती है, वो कह रहे हैं कि डबल डिजिट में आप नहीं पहुंच पाएंगे और आप लोग दम भरते हैं कि पूरे देश में अब एक ही नाम है, Rahul Gandhi.
अंजना जी, बड़ा मजा आ रहा है मेरे को और बच्चों को भी बड़ा अच्छा लग रहा है कि नीचे से लेकर के और ऊपर तक मुद्दों पे बात नहीं हो रही, मस्खरी हो रही है। देश को मस्खरों से चलाया जा रहा है। कहते हैं ना कि आप हुकूमतों में ये गीत दोहराया जाएगा, जुल्म देखा जिसने देखा, जुल्म होता जिसने देखा, मार डाला जाएगा। तो आज की डेट में मुद्दों पर बात गौरव जी नहीं करेंगे। अपने नौ साल के शासन में दस करोड़ रोजगार देने थे, उस पर बात नहीं करेंगे। अपने शासन में इनको महंगाई खत्म करनी थी, उस पर बात नहीं करेंगे। डॉलर को चालीस रुपए में लाना था, उस पर बात नहीं करेंगे। पेट्रोल को तीस रुपए में लाना था, उस पर बात नहीं करेंगे। जीएसटी की सारी समस्याएं इनको खत्म करनी थी, उस पर बात नहीं करेंगे। चीन को इनको लाल लाल आंखें दिखानी थी, चाय नहीं पिलानी थी, उस पर बात नहीं करेंगे। बात ये किस पर करेंगे कि साहब यशस्वी ये वो, अरे प्रधानमंत्री का पद तो है यशस्वी पद, इसमें तो कोई कहने की बात नहीं। तो हम तो देश में मस्खरीपन से चुनाव नहीं चलाएंगे, हम तो देश के रियल मुद्दों पर बात करेंगे। यहां जितने बच्चे बैठे हुए हैं आपके साथ में, हम इनकी नौकरी की बात करेंगे। कल हमारा जो <clears throat> प्लीनरी सेशन है वो रोजगार पर है, महंगाई पर है।
हाँ।
कल हम ये आपको बताएंगे आकर के कि किस तरीके से हम युवाओं को रोजगार देने की बात करेंगे, युवाओं को रोजगार छीनने की बात नहीं करेंगे। हम किस तरीके से महंगाई को कम करने की बात करेंगे, किस तरीके से देश के विकास में युवाओं का सहयोग लेंगे हम, किस तरीके से हम लोगों में ये विश्वास दिलाएंगे कि हाँ हमारा युवा जो है हमारी शक्ति है और उससे हम और कोई काम न करवा करके उनको देश में उसके देश के उत्थान के लिए रोजगार की बात करेंगे। बात ये लोग करते हैं आकर के। अभी गौरव जी बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे कि हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया। अरे भाई डॉलर हो गया क्या चालीस रुपए में, कोई बता दे? महंगाई खत्म हो गई क्या? अब की बार महंगाई पर ये वार, फलाने की सरकार। देखिए 2024 का चुनाव नेता पर नहीं नियत पर होगा। चुनाव बिल्कुल पूरी तरीके से प्रेसिडेंशियल फॉर्म पर नहीं होगा, संसदीय प्रणाली पर होगा। मैं जिम्मेवारी से कहता हूं कि पोरबंदर से लेकर के अगरतला तक और कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक भारतीय जनता पार्टी से सामने हेड टाउन कोलिजन कांग्रेस का है।
सार्वदेशिक पार्टी है।
हम्म।
बाकी सारे के सारे जितने क्षेत्रीय दल हैं उनका पूरा सम्मान है, अपनी अपनी जगहों पर उनकी बहुत ज्यादा ताकत है, हम उनका पूरा सम्मान करते हैं। कांग्रेस की अगुवाई का मतलब सीधा सीधा सा है कि कश्मीर से कन्याकुमारी और पोरबंदर से लेके अगरतला तक हम सार्वदेशिक रूप से लड़ रहे हैं। बाकी सब जगहों पर सबके पास प्रधानमंत्री पद के अच्छे उम्मीदवार हैं।
हम्म।
समाजवादी पार्टी के पास
जब आप बोल रहे हैं ना सर, तो हम वही दिखा रहे हैं, ग्राफिक्स दिखा रहे हैं।
जी जी जी
बीजेपी तो छोड़िए, क्षेत्रीय दल भी आपको सबसे बड़ी पार्टी आपकी अगुवाई में लड़ने को तैयार नहीं है, और आप कह रहे हैं हमारी अगुवाई में सरकार, ये बोलने की क्या जरूरत थी फिर?
हम नहीं नहीं मैं आपसे वही फिर आपको
सब अपना अपना लड़ते हैं, बाद में देखिए कि क्या पोस्ट पोल अलायंस होगा या होगी कोई अलायंस।
अब ये मुझे नहीं पता, मैं मैं आपसे बिल्कुल अलायंस होगा, चाहे प्री पोल अलायंस हो चाहे पोस्ट पोल अलायंस हो, अलायंस होगा।
हम्म।
मैं पूरी जिम्मेवारी से कहता हूं, आज की डेट में महंगाई से सिर्फ कांग्रेस परेशान नहीं है, महंगाई से जनता परेशान है। जनता के नेतृत्व में सारे राजनीतिक दलों को अलायंस करना पड़ेगा।
ठीक है, ठीक है। ए, एक एक जवाब इन दोनों से, फिर आप, आप आपके पास मेरा सवाल ये है, वो कह खुद ही कह दिया है मल्लिकार्जुन खड़गे ने कि कांग्रेस की अगुवाई में, तो वो कहानी तो बहुत पुरानी हो गई कि वो अकेले अपने दम पर बीजेपी को हराएंगे, लेकिन वो बात कर रहे हैं कि कैसे विपक्ष एक 2004 में क्या हुआ था, 2004 में क्या हुआ था, कौन चेहरा था,
अंजना, हाँ, अंजना जी, चेहरे की बात तो है नहीं, अब तो है ना चेहरा, अब तो, अब तो है ना चेहरा, तब चेहरा नहीं था इसलिए जीत गई।
बीजेपी की सरकार को उखाड़ फेंका था विपक्ष ने।
इस बार Rahul Gandhi चेहरा इसलिए कह रहे हैं कि हमारी अगुवाई में नहीं बनेगी, इसलिए चेहरा है, इसीलिए वो कह रहे हैं कि हम नहीं बना पाएंगे अकेले। यही सबसे बड़ा मुद्दा है। बात बड़ी साफ सी है अंजना जी कि एक कांग्रेस बड़े साफ उसमें कह रही है कि हम अकेले तो बना नहीं सकते, एक बात। दूसरी बात, ये जो संयुक्त मोर्चा, विपक्षी एकता की बात कही जा रही है ना, ये कोई पहली बार नहीं है, लगातार आप सुनते रहे होंगे। एक बार कर्नाटक में वो हुआ था शपथ ग्रहण समारोह, वो तमाम लोग जो आज, आज भी साथ नहीं है वो सब जाकर हाथ मिला के खड़े हो गए थे। सीपीएम भी थी, ममता बनर्जी भी थी, आम आदमी पार्टी भी थी वहां पर, मायावती भी थी, जो साथ में नहीं है। ये विपक्षी एकता की जो हवा है ना, ये सिर्फ मीडिया और वहां रहती है। वापस क्या वाकई जनता के बीच में है क्या? क्या आप मॉर्निंग कंसल्टेंसी हो या कोई भी हो, आप कहेंगे कि फिर आप देश के उसमें आ गए। क्या भारत में नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता कम हुई है? नहीं हुई। कोई ऐसा मुद्दा है जिसके बारे में नरेंद्र मोदी से जनता गुस्सा में हो? किसी सर्वे में नहीं दिखाई देता। सर्वश्रेष्ठ काम किया, संतुष्ट है, अच्छा काम किया, यही आता। aaj tak के सर्वे की बात बता रहा हूं, अब तक की सर्वे की। अगर ऐसी बात है तो किस आधार पर यह कहा जा रहा है कि सब लोग मिलकर के 2024 में कांग्रेस की अगुवाई में सरकार बना लेंगे? ये कांग्रेस वाले कहते हैं, बाकी भी पीआरएस कहता है हमारी अगुवाई में बनेगी, शरद पवार कहता है हमारी अगुवाई में बनेगी, ममता बनर्जी के बारे में शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा उससे बड़ी तो कोई विश्व में नेता नहीं है। तो ये बात बड़ी साफ सी है, ये विपक्षी एकता वास्तव में नहीं है। इन्होंने कहा
ठीक है, विपक्षी एकता और उसमें समाजवादी पार्टी का एक अहम किरदार है। यूपी में एक बार दोनों ने हाथ मिलाया था, लेकिन मामला बना नहीं, जनता ने स्वीकारा नहीं।
देख चुके हैं।
तो पोस्ट पोल अलायंस की सोच रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, कैसे मोदी को हराएंगे? राफेल 2019 में सबसे बड़ा मुद्दा विपक्ष ने बनाया था, उसके बावजूद प्रचंड जीत मिली। एक बार फिर से अडानी के मुद्दे पर घेर रहे हैं, क्या मोदी को सीधा घेरना उल्टा पड़ता है? दोनों प्रश्नों पर आपका जवाब।
नमस्कार अंजना जी, आपको यहाँ सभी जो युवा बैठे हैं उनको, दर्शकों को, देखिए तीन बातें बेहद अहम हैं। पहले तो 2004 में अटल अडवाणी युग का, की सम, का समापन हुआ था, क्योंकि इंडिया शाइनिंग कैंपेन फेल हो गया था।
हम्म।
इंडिया चमक नहीं रहा था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ये बताना चाहती थी इंडिया चमक रहा है। उसके बाद जब नरेंद्र मोदी जी की सरकार आई तो इंडिया शाइनिंग का फॉर्मूला बदल दिया गया। अब पीएम शाइनिंग का फॉर्मूला लाया गया। पीएम शाइनिंग का फॉर्मूला है कि आपके हर हर जन्म पत्र से लेकर के घर के हर पत्र के ऊपर नरेंद्र मोदी की, मोदी जी की तस्वीर होगी। पेट्रोल के दाम वादा किया तीस रुपए में हो, सौ रुपए में हो जाए, लेकिन पेट्रोल पंप पे नरेंद्र मोदी जी की तस्वीर होगी। आप पढ़े लिखे, रोजगार मिले ना मिले, लेकिन आपके हर प्रमाण पत्र पर नरेंद्र मोदी जी की तस्वीर होगी। ये पीएम शाइनिंग का, का फॉर्मूला है। मैं आपके मंच से ये कहना चाहता हूं कि देश ऐलान कर रहा है कि 2024 में नरेंद्र अडानी युग का समापन होगा। उसका पॉलिटिकल कैपिटल समाप्त हो गया है। पॉलिटिकल कैपिटल क्यों कह रहा हूं? यहां पर बहुत सारे युवा हैं 24 वर्ष की उम्र के आसपास के। इंडिया टुडे का सर्वे कहता है, इस बार का, का इंडिया टुडे लेख देखिए आप लोग, तो कहता है कहता है कि 18 से 24 वर्ष की इस देश में आधे युवा बेरोजगार हैं। यहां पर आप हाथ खड़ा कीजिए, अगर एक भी ऐसा व्यक्ति है जिसने मुद्रा लोन के लिए अप्लाई किया हो या मुद्रा लोन मिला हो, क्योंकि यह सरकार कहती है कि इस देश में हर तीन में से एक परिवार को मुद्रा लोन मिला है और हर साल एक नए परिवार को मुद्रा लोन मिल जाता है। ये कहते हैं आप सब लोग रोजगार नहीं चाहते, आप लोग वो मुद्रा लोन इस्तेमाल करके स्वरोजगार चाहते हैं। यहां एक व्यक्ति नहीं मिलेगा जो कहे मेरे परिवार को मुद्रा लोन मिला है। आप जैसे आधे युवा बेरोजगार हैं और ये लोग उसके बारे में बात नहीं करना चाहते। महंगाई की बात आप देखिए, आपके घर में जो बुजुर्ग हैं उनको जो पेंशन मिलती थी वो इस, वो उनको खटकती है। उनको जो जो सेविंग्स हैं उससे जो उनको ऋण मिलता था, जो इंटरेस्ट मिलता था, वो इनको खटकता है। इनको खटकता क्या नहीं है? जो मैं कहता हूं नरेंद्र अडानी युग का समापन, ये अखबार है। अखबार कहता है कि पिछले 21 सेशंस में 12 लाख करोड़ का अडानी जी का संपत्ति वाइप आउट हुआ है। जो व्यक्ति प्रधानमंत्री जी के साथ ओथ लेने आते हैं 2014 में, उस समय उनकी संपत्ति सैंतालीस हजार करोड़ है। ये संसद में दिए हुए भाषण का अंश है।
हम्म।
2023 में जनवरी में उनकी संपत्ति 12 लाख 11 लाख करोड़ हो जाती है, बताते हैं, बताएंगे। लेकिन प्रधानमंत्री जी जब भाषण दे रहे होते हैं, पूरे संसद में अडानी अडानी गूंज रहा है, प्रधानमंत्री जी एक चू नहीं बोलते।
ठीक है, एक काउंटर क्वेश्चन है आपसे, एक इधर काउंटर क्वेश्चन, महंगाई, बेरोजगारी, अडानी, तीन बड़े मुद्दे आपके समझ में आ गए।
एक हफ्ते तक भारतीय जनता पार्टी के, के प्रवक्ता फरार रहते हैं, छुपे रहते हैं।
फिर रामचरितमानस को आपके नेता क्यों मुद्दा बना रहे हैं, क्यों बना रहे हैं?
इस देश में, इस इस देश में जब से धर्म की राजनीति की बुनियाद पड़ी है, सारे मुद्दे सारे मुद्दे सारे मुद्दे देखिए बता रहा हूं, मैं बिल्कुल बिल्कुल साफ जवाब दे रहा हूं, साफ गोई से, मैं इनकी तरफ भागूंगा नहीं।
हाँ, कांग्रेस असहज होती है, कांग्रेस नहीं चाहती ऐसे आप मुद्दा, अपर कास्ट वोटर उनका है। हाँ,
इस देश में मुद्दा अच्छे दिन था, उन्होंने उसे पलट करके प्रतिदिन हिंदू मुसलमान टीवी पे बहस करा करके इस देश में, बता रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं, मैं उसी पे आ रहा हूं, एक, एक, एक वाक्य और दीजिए, एक वाक्य और दीजिए।
ओहो हो हो, रामचरितमानस आपके नेता लाएं। हाँ,
हमारी पार्टी ने जातीय जनगणना को मुद्दा बनाया है। इस देश में सरकार कहती है हर चीज के लिए के आंकड़े दिए जाएंगे, तो क्या जातियों के, के आधार पर किसको कितनी हिस्सेदारी मिल रही है उसके आंकड़े सरकार नहीं देगी? ये सरकार, मुझे इस सर, इस हमारे हमारा मुद्दा हमारा मुद्दा रामचरितमानस नहीं, हमारा मुद्दा जातीय जनगणना है।
रामचरितमानस इसमें आता है, किसको आप किसको घुमा रहे हैं सर? कहाँ घुमाने ले जा रहे हैं? कौन से पार्क में घुमाने ले जा रहे हैं?
हमारा मुद्दा, मैंने अपना मुद्दा बता दिया। अगर आपको लगता है कि इसमें बहस करनी चाहिए, इस पे इस पे बहस करनी चाहिए, बहस कराइए, लेकिन हमने बता दिया हमारी पार्टी का मुद्दा है बेरोजगारी, महंगाई और ये जो अडानी घोटाला हुआ, ये हमारी पार्टी का मुद्दा है।
नहीं अब क्यों स्वामी प्रसाद मौर्य कौन है?
इस सरकार को अडानी घोटाले पे जवाब देना पड़ेगा। आज का अखबार कहता है कि एलआईसी ने अडानी में जितना निवेश किया था वो निवेश जितना मूल था वो भी कम हो गया है, लेकिन सरकार चुप पड़ी हुई है।
ठीक है, आपके खाने के और दिखाने के दांत अलग रहेंगे।
बारह लाख करोड़
रामचरितमानस नीचे सुलगाएंगे और ऊपर सामने आकर महंगाई बेरोजगारी बताएंगे।
खाने के दांत और जो जिन जिन लोगों ने अच्छे दिन कहा, अच्छे दिन कहा और देश में देश में वो खूंखार प्रजाति को जन्म दिया जो किसी को भी लिंच कर देती है, सबका साथ सबका विश्वास कहा और उनके कार्यकर्ता देश में में घायल युवाओं को लेकर घूमते रहे जब तक उनकी मृत्यु
ठीक है, समझ गए। चलिए, तमाम जितने भी आरोप लगाए जवाब दीजिए।
शांत हो जाए भाई,
नहीं हो गई।
हाँ
यह सच है इस देश का।
अंदर की भड़ास निकल जाने दी।
बोलिए।
होता क्या है कि अभी तो एक साल भी नहीं बीता, उत्तर प्रदेश के चुनाव हुए, यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी दोबारा आ गए। एक मुंगेरी लाल भी हैं भारतीय राजनीति में, वो कह रहे थे 300 सीटों से मेरी कम नहीं आएंगी, और शेरवानी पहन के अभी आए थे। अरे शेर नहीं बनते हैं शेरवानी पहनने से, 300 सीटें नहीं आई अंजना जी। और आपने कहा कि दिखाने के दांत और हैं और खाने के और हैं, नहीं, इनके पास दांत ही नहीं है। लेकिन, लेकिन राजनीति का अखरोट इनको तोड़ना है बिना दांतों के। अब मैं मुद्दों की बात करता हूं, इधर उधर की बात नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले पेट्रोल के दाम बोले, मैं सवाल पूछूंगा, आप पूछ लीजिएगा जब इनकी बारी आएगी। वादा किया हिमाचल प्रदेश में पेट्रोल के दाम जो है वो हम कम करेंगे, वैट 3 रुपए डीजल पे बढ़ा दिया। अच्छा, ऐसे महंगाई कम हो रही है। और सबसे महंगा पेट्रोल कहां है? राजस्थान, श्री गंगानगर। दूसरी बात इन्होंने अनएम्प्लॉयमेंट की करी, बेरोजगारी की। पहले अपना आंकड़ा देता हूं, जब हम 36 करोड़ मुद्रा योजना के लोन देते हैं, स्वरोजगार के अवसर देते हैं, वो भी कहीं ना कहीं कमाई कर रहे हैं और ईमानदारी से कर रहे हैं। भ्रष्टाचारी गांधी परिवार की तरह नहीं। मुद्दा की 3 लोग एक परिवार के भ्रष्टाचार के आरोप पे बेल पे बाहर है, सोनिया गांधी, रॉबर्ट वाड्रा और प्रियंका वाड्रा। और इनकी मैं बेरोजगारी बता दूं, राजस्थान में बड़े प्रदेशों में सबसे ज्यादा 30%, झारखंड में 14 से 15% और उत्तर प्रदेश में 4%, गुजरात में 2%, मध्य प्रदेश में तीन साढ़े तीन प्रतिशत, और ऐसे ही सारे स्टेट गिनवा सकता हूं। दूसरा मुद्दा हो गया। तीसरा, इन्होंने कहा महंगाई, इन्फ्लेशन, निकालिएगा रिकॉर्ड 2004 से लेके 2014 तक महंगाई की दर डबल डिजिट तक पहुंच जाती थी और 11, 12, 13 प्रतिशत रही। कोविड के संकट से पहले के देख लीजिए कितने आंकड़े, तीन साढ़े तीन प्रतिशत और ग्रोथ रेट ज्यादा, मतलब कंट्री की पॉजिटिव ग्रोथ थी। और अभी कोविड के संकट में भी साढ़े छह प्रतिशत और सात प्रतिशत, तो कहां तेरह चौदह प्रतिशत, कहां साढ़े छह प्रतिशत। चौथा, मैं इतना ही कहूंगा, देखिए भारत तोड़ो यात्रा में, अंजना जी आपको याद होगा, भारत तोड़ो यात्रा में अखिलेश यादव को बुलाया था, बुलाया था ना, पता नहीं नहीं बुलाया होगा, लेकिन गए नहीं थे।
और अरविंद केजरीवाल को न्योता नहीं दिया। ये क्या दर्शाता है? अरे ये लोग सिर्फ सत्ता के सुख को भोगने आना चाहते हैं, इनका कोई एजेंडा आपकी सेवा करना नहीं।
पर उनका जो वोटर है वो इंटैक्ट है। बारह करोड़ लोग कांग्रेस पार्टी को वोट देते हैं, पिछली बार भी दिया उन्नीस में, और आप कह रहे हैं दूरबीन से नहीं दिखेगी, कैसे, वो कहाँ चले जाएँगे
भारतीय लोकतंत्र में जो प्रणाली है वो वोट से कोई सीटें आ रही हैं, वोट से आ रही है, सीटों से सरकार बन रही है, बताइए।
बताइए।
और सबसे बड़ी बात मैं आपको एक बात बता दूं, कांग्रेस पार्टी की, कांग्रेस पार्टी में आप देखिए कैसे कैसे भारत तोड़ो यात्रा आगे बढ़ती रही।
ठीक
आठ एमएलए गोवा के चले गए, गुलाम नबी आजाद चले गए, उत्तर प्रदेश में जिस दिन यात्रा पहुंची लीडर छोड़ के चले गए।
ठीक है, ठीक है। आ, आपने वोट परसेंटेज पे कहा हिमाचल में क्या हुआ था, तब आप हमें समझा रहे थे ना कि हमें एक ही परसेंट वोट कम मिला है उनसे, समझा रहे थे ना।
हाँ क्या मैं मैं एक बात बोलूंगा और नहीं समझा रहे थे, नहीं समझा रहा था मैं।
वोट परसेंट मैटर करता है, क्यों नहीं करता? इतने सारे लोग, इतने सारे लोग वोट करते हैं उनको कंटिन्यूअसली अट्ठारह फीसदी के आसपास।
अब मैं आपको उत्तर दे दूं, उत्तर दे दूं, बिल्कुल बिल्कुल मैटर इसलिए नहीं करता, मैं आपको बताता हूं।
हाँ,
भारत के संविधान के तहत जिस भी दल की मेजॉरिटी सीट्स होंगी, चाहे गठबंधन, सबको पता है, तो फिर आप प्रश्न क्यों पूछ रही है?
वो तो सबको पता है। नहीं, बात लोकप्रियता, क्योंकि हिमाचल में आप हमें समझा रहे थे कि हमें इतनी बड़ी हार नहीं मिली, बस एक परसेंट वोट कम मिला है, हार तो हार है फिर।
ये आप जैसा मैंने मैं, सुनिए, आप आप भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता का बयान बता दीजिए जिसने कहा हो ईवीएम खराब है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बेईमान है।
ठीक है,
आपके शो पे बैठे हुए हमने कहा नतमस्तक होके जनता ने अगर हमें बाहर रखा है तो हम उसका सम्मान करते हैं, ईवीएम खराब हो गई ये नहीं कहते हैं हम, ये फर्क है हममें।
ठीक है, छोटा सा जवाब, उसके बाद मैं आ रही हूँ सुरेंद्र जी। घनश्याम जी, घनश्याम जी, हाँ
एक वाक्य का सवाल है, इन्होंने कहा, आप सबने सुना कि 36 करोड़ युवाओं को मुद्रा लोन मिला था, 36 करोड़ 2011 का छत्तीस करोड़ मुद्रा लोन जी, हाँ ठीक है, मुझे पूरे करने, ठीक है, छत्तीस छत्तीस करोड़ लोन दिए गए।
युवाओं को नहीं कहा मैंने, 36 करोड़ मुद्रा योजना के लोन दिए गए, महिला, पिछड़ा और युवा, सुन लीजिए।
2011 का सेंसस कहता है कि हमारे देश में 15 वर्ष से 35 वर्ष की उम्र के लगभग 40-42 करोड़ लोग हैं। 36 करोड़ लोगों को इन्होंने लोन दिया, आपने सुना है, हाथ खड़ा कीजिए कितने लोगों को यहाँ पे लोन मिला है, आपके परिवार मिला है।
ये अब ये क्या, यहाँ पे हाथ खड़े करे, गांव जाइए कभी, आजम खां की भैंसों की धुलाई छोड़िए और गांव में जाइए, देखिए किससे मिला है।
एक ये दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरी बात, एक सेकेंड, दूसरी बात, दूसरी बात, नहीं नहीं, ये बकवास मत कीजिए, बकवास मत कीजिए, देखिए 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 देखिए, बकवास मत कीजिए,
हाँ, आजम खां की भैंसें ढूंढ रही है वर्दी,
बोलने दीजिए उनको, बोलने
बकवास मत
ये ज्ञान दे रहे हैं यहाँ पे।
दीजिए।
कीजिए, देखिए देखिए, बकवास मत कीजिए, बकवास मत कीजिए, देखिए देखिए, नहीं एक सेकंड, मुझे बात पूरी करने दीजिए, बात पूरे करने दीजिए, बात पूरी करने दीजिए, दूसरा बात पूरी करने दीजिए, बात पूरी
तो यहाँ पे कोई सर्वे है, आप बताइए क्या 36 करोड़ कह रहे यहाँ पे हाथ उठाइए युवा, बैकग्राउंड बताइए इन लोगों का।
क्या सत्ता के पक्ष वाले लोग बीच में बोल सकते हैं?
करने दीजिए। दूसरा इन्होंने कहा, दूसरा दूसरा इन्होंने कहा, दूसरा इन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में चार प्रतिशत बेरोजगारी है।
नहीं,
इसका मतलब आप, आप हम सब उत्तर प्रदेश में इस समय, इसका मतलब कि हर 25 में से सिर्फ एक युवा बेरोजगार है। आप अगर इसे मानते हैं तो हाथ खड़ा कीजिए। क्या आपके आसपास 25 में से केवल एक युवा बेरोजगार है?
तर्क है
सरकार सरेआम आपको ऐसे धोखा देगी।
नहीं, कौन सी फिलोसफी
और ये क्या, क्या भारतीय जनता पार्टी के अंधभक्त हैं? आप अंधभक्त नहीं हैं,
ठीक है, कुछ हम प्रश्न
चलिए मैं उत्तर दे दूं,
आप जीते जागते देश के
आप लोगों के लेंगे, हाथ उठाइएगा।
मैं उत्तर दे दूं,
नौजवान हैं।
सुरेंद्र जी, सुरेंद्र जी, जब वो कह रहे थे कि हिमाचल में,
आपको इस धोखे को पर्दाफाश करना पड़ेगा, ताली बजाने से नहीं चलेगा, इस धोखे का पर्दाफाश करना पड़ेगा, क्योंकि ये मजाक
मैं उत्तर दे दूं।
एक सेकंड रुक जाइए, हिमाचल में जब वो कह रहे थे कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ी तो आप मुस्कुरा रहे थे।
आपका उड़ाया जा रहा है।
हम दो
ये चुटकुला तो सर, जोक तो हिमाचल वाले लोगों पर है ना जिन्होंने वोट किया आपके लिए। जाते ही आपने वैट बढ़ा दिया और कह रहे थे कि हम तो महंगाई दूर करेंगे।
अंजना जी, अंजना जी, मैं आप, आप मीडिया के साथियों पर एक छोटा सा मतलब एक शेर कह दूं अगर आप इजाजत दे तो। कहते हैं ना कि दामन पे कोई छींटा ना, खंजर पे कोई दाग, तुम कत्ल करो हो कि करामात करो।
आप लोग अच्छे लोग हैं, मैं छोटी सी बात पूछता हूं कि बिल्कुल वहां पर तीन रुपए बढ़े हैं, हम इस बात से वो स्वीकार करते हैं, लेकिन क्या सुन सुनिए तो यही तो बात है अंजना जी, हम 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 लोगों हाँ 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 वही वही वही
तो फिर इतना शेरो शायरी काहे को कर रहे थे? है? जब मान ही लिए कि जब कसूर मान ही लिए तो शेरो शायरी काहे को सुना रहे थे?
वो पार्टी से कहा गया था कि ये शेर जरूर पढ़
वही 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 तो अब ये देखिए
जब जवाब नहीं
देना।
ये देखिए
होता तब शेरो शायरी होती है।
बोलिए।
ये देखिए बड़ा मसला है, मिलके मत खेलिए। हम आपसे दो तीन चीजें खाली कहना चाह रहे हैं, बेरोजगारी और महंगाई राजकीय समस्या है, राष्ट्रीय समस्या है। यहां पर ये बच्चे सारे के सारे पढ़े लिखे बैठे हैं, कोई मुझे बता दे कि बेरोजगारी राजकीय समस्या है यानी राज्य की समस्या है, राष्ट्रीय समस्या है, एक बात। यहां कितने बच्चों को रोजगार मिला है, दूसरी बात। जैसे भी घनश्याम ने कहा कितने बच्चों के परिवारों को मुद्रा लोन मिला है, तीसरी बात। और चौथी बात कहते हैं ना कि आंकड़ों में भारतीय जनता पार्टी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी पार्टी है। जब इन्हें आपने अभी जो सवाल पूछा था कि जब इन्हें सुविधा होती है तब कहते हैं कि साहब प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ इलेक्शन है, मोदी जी के सामने कौन। और जब इन्हें सुविधा होती है तो कहते हैं कि वो वोट तो बारह करोड़ मिलने ही थे, जब आप जैसा प्रस्तुत ये पूछता है।
अच्छा, वो सुना था आपने?
जी बिल्कुल पूरी, हाँ मैं तो आपके, फिर मैं आपसे बताऊं कि इसको,
वो सुना था? अच्छा, मैं तो वही कह रही हूँ कि शेरो शायरी नहीं करते आप, अगर सब सुनते तो। हाँ चलिए,
अरे मैं आपसे कह रहा हूं, मैं सब सुन रहा हूं, मेरे ख्याल से अगर आप शेर इसको आप समझेंगे तो आप अप्रिशिएट करेंगे, मैं जिम्मेवारी से कहता हूं आप अप्रिशिएट करेंगे।
हाँ
एक बार आप उसको एक निर्मल मन से सुनिए तो।
हाँ हाँ,
<laughs> तो तीस, तीसरी बात मैं आपसे बताऊं कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ इलेक्शन नहीं है देश में।
गलत किया अंजना जी आपने, हंसी भी नहीं आप उनके शेर पे।
देश में हम लोग बारह करोड़ वोट पाए हैं, बीजेपी बाईस करोड़ वोट पाई है। निश्चित तौर पर यह बात सच है, बीजेपी बड़ी पार्टी है। इसी के लिए हम आज की डेट में आंकड़ों की जादूगरी से हट करके हम मुद्दों की बात करते हैं। आंकड़ों की जादूगरी तो बहुत स्पष्ट है, कहते हैं ना तुम्हारी फाइलों में गांव का मौसम गुलाबी है, मगर ये आंकड़े झूठे, ये दावे किताबी है। तुम्हारी मेज चांदी की, तुम्हारे जाम सोने के, मगर किसान के घर में आज भी फूटी रकाबी है। आंकड़ों में तो इन्होंने कहा था किसान की आय दुगनी कर देंगे, आंकड़ों तो इन्होंने कहा था सारे हर हर गरीब को हम छत दे देंगे, दे दी क्या? किसान की आय दुगनी हो गई, किसान का खर्च जरूर ढाई से तीन गुना हो गया। आंकड़ों में तो इन्होंने कहा था हर साल दो करोड़ रोजगार देंगे, दिए क्या?
ये उत्तर दे दो। ये कहना चाहता हूं किसानों पे, बीकानेर लैंड स्कैम हुआ, लैंड जो है किसानों का, एग्रीकल्चर और लैंड स्टेट सब्जेक्ट है। अशोक गहलोत ने उनको शरण दे रखी है और हाईकोर्ट ने रिजेक्ट करा उनका कोचिंग। दूसरी बात, शांत हो जाइए आप, शांत हो जाइए।
अंजना जी, अंजना जी,
पूरा कर लेने दीजिए, आपको जवाब ले
ये कौन
पांच साल वसुंधरा की सरकार थी।
लूंगी मैं, इतना गुस्सा ठीक नहीं है,
नहीं गुस्सा नहीं, हम गुस्सा नहीं।
ये देखिए।
पूरा कर लेने दीजिए, मैं जवाब लूंगी ना बीच में, नहीं फिर नहीं तो इसी में पूरा उलझ जाएंगे।
अच्छा ठीक है, आप ले लीजिएगा बस, ठीक, चल चल, बिल्कुल बिल्कुल आइए।
रॉबर्ट वाड्रा पे ही एक घंटे का शो हो जाएगा। प्लीज पूरी कीजिए अपनी बात,
ये रॉबर्ट वाड्रा तो ये लोग ला रहे हैं क्योंकि इनके पास
दूसरा,
पूरा करने दीजिए, आप जवाब दे दीजिए प्लीज सर।
सवाल के जवाब नहीं है किसान का।
हाँ
दूसरा आप इनका मैनिफेस्टो उठाइएगा राजस्थान के चुनाव का, किसानों की बात कर रहे हैं, इन्होंने कहा था कर्जा माफी और किसानों के खिलाफ वारंट निकाल दिए और कुर्की करा दी उनकी जमीन। और हमने क्या किया मैं बताऊं, दो लाख दस हजार करोड़ रुपया किसानों के, 11 करोड़ किसान लाभान्वित हुए, सीधा उनके अकाउंट में दिए। एक रुपए की हेरा फेरी नहीं होती, जैसे राजीव गांधी कहते थे एक रुपया भेजता हूं पहुंचता 15 पैसे, 85 पैसे घूम के जो है गांधी परिवार की तिजोरी में आ जाता है। यह फर्क है। दूसरी बात गठबंधन की हो रही है, मैं आपको बताता हूं, बिना विचारधारा मिले क्या गठबंधन होता है। पश्चिम बंगाल गए थे, किससे गठबंधन किया था? लेफ्ट से। लेफ्ट जो कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को कहते मार देता है, और फुरफुरा शरीफ अब्बासी, सीटें कितनी आई मालूम है? अंडा ऑमलेट बनाया वहां पे भी। उसके बाद सुनिए एक और असम, असम में हमारी सरकार बनी, जनता ने आशीर्वाद दिया है।
चलिए ठीक है, कुछ सवाल है। हाँ जल्दी।
इनका गठबंधन था ए आई यू डी एफ से, ठीक है। क्या हुआ वहां पे? हार गए चुनाव और अब अलग अलग हो गए। उत्तर प्रदेश में टूटी हुई साइकिल पे खूनी पंजा आके बैठता है और उसके बाद जनता इनको सबक सिखाती है। 7 सीटें आती है, उनकी आई 52। जोकर कहां है सबको पता है, इसलिए ज्यादा बोलूंगा नहीं।
कितने राज्य हारे वो याद है आपको?
हाँ आप बताइए, आप बताइए।
आप बताइए। हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, आपने वहां पर कोई ना कोई रास्ते से वापस आ गए सरकार में।
गुजरात इतिहास मैं बताता हूं। अरे अच्छा एक बात बताइए, अगर आप सुनिए, मैं बता रहा हूं आपको, मैं बता रहा हूं आपको, गुजरात इतिहास रचा, उत्तर प्रदेश 30 साल में कभी सरकार दोबारा नहीं आई, आई उत्तराखंड में जब से प्रदेश बनाया दोबारा सरकार नहीं आई किसी की, हमारी आई।
कर्नाटक, सब के सब सब गए आपके हाथ से। हाँ
नरेंद्र मोदी जी 14 में आए, 19 में आए, 24 में आएंगे, 29 में आएंगे, रोक सको तो रोक लो बस।
चलिए ठीक, अगर सवाल आपसे हुआ उसी में जोड़ लीजिएगा। हाँ
मेरा सवाल सुरेंद्र जी से सुरेंद्र जी से है। 1994 के बाद शायद कांग्रेस पूर्ण समर्थन के साथ सरकार नहीं, पूर्ण, हाँ, पूर्ण बहुमत के साथ सरकार नहीं बनाई है।
पूर्ण बहुमत के साथ।
तो क्या आपको लगता है कि विपक्ष के न गोल बंद करके आप 100 सीट के अंदर आप बीजेपी को निपट लेंगे? सर, जातीय जनगणना में दिक्कत क्या है, विपक्ष मांग कर रहा है तो?
ठीक है, एक साथ जवाब लेंगे। हाँ, दो तीन जल्दी।
सर, मे-, मेरा सवाल आपसे है कि आप कह रहे हैं कि किसानों के लिए ये करा वो करा, वहाँ तो अमेठी में गांधी परिवार ने किसानों की जमीन हड़प कर वहाँ गेस्ट हाउस बना लिया, छह सौ बत्तीस रुपए किराया दे रहे थे किसानों को, अब वो खत्म हुआ है। और आप कह रहे हैं कि भारत जोड़ो यात्रा, अब आप ये बताइए कि भारत जोड़ो यात्रा में Rahul Gandhi ने कितना काला धन खर्च कर दिया। और बेरोजगारी की बात कर रहे हैं आप, तो बेरोजगारी अब काम धाम कुछ है नहीं, अब Rahul Gandhi खुद बेरोजगार हैं तो उनको लग रहा है कि सभी बेरोजगार हैं।
फिल्म सिटी कब बनकर तैयार होगा? क्योंकि हम सारे फिल्म मेकिंग के स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे, हमको उत्तर प्रदेश में ही रहकर फिल्में बनाए और सबसे अच्छी फिल्में बनाए और हॉलीवुड से भी ऊपर जाना है हमको।
वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
Next India will be बेस्ट.
रोजगार से जुड़ा हुआ सवाल। हाँ
कभी आप कहते हैं कि कांग्रेस अकेले सक्षम है जीतने के लिए, कभी आप बोलते हैं कि हमें अलायंस की जरूरत है, तो अकेले मतलब कांग्रेस खुद ही इतना कंफ्यूज क्यों है अपने मुद्दों को लेकर?
ठीक, हाँ हाँ
आपका बीजेपी का ओवर कॉन्फिडेंस ज्यादा हो रहा है, क्या ये आपका 2024 के इलेक्शन में सबसे ज्यादा ड्रॉबैक कहला सकते हैं?
कहला सकता, ओवर कॉन्फिडेंस, अति आत्मविश्वास। जल्दी पूछो।
मेरा प्रश्न यह है कि भारत तो ऑलरेडी जुड़ा हुआ है और जहां तक कन्याकुमारी से लेके और वो कश्मीर से कन्याकुमारी तक उन्होंने किया, भारत तो कच्छ से अरुणाचल प्रदेश तक किया, तो क्या लगता है आपको उन्होंने पूरा होमवर्क किया है?
कश्मीर।
क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा, भारत तो पूरा भारत एक।
अच्छा।
सर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपने जैसे कहा कि 25 में से एक परसेंट लोग जो बेरोजगार हैं, तो सर जैसे हम बाहर देखते हैं कि इतने लोग वर्क करके आ रहे हैं, बाहर से काम कर रहे हैं, तो सर बेरोजगारी कहाँ से आई?
हम्म
सर मेरा मैम मेरा सवाल गौरव भाटिया सर से है कि अ, 2024 की पूरी तैयारी हो गई है, इनका कहना है कि 2024 में बीजेपी आएगी, लेकिन फिर जो नेहा राठौड़ ने सवाल उठाए उसको आखिरकार नोटिस देकर बंद करने की क्या जरूरत पड़ी?
हम्म बैठ जाइए। हाँ। हम्म हाँ ठीक है, आखिरी सवाल।
मैम मेरा सवाल सुरेंद्र जी से है कि आप बार बार ये कह रहे हैं कि महँगाई बढ़ी है और पेट्रोल के दाम बढ़ गए हैं, जहाँ पे आपकी सरकार है आप वहाँ पे कुछ क्यों नहीं करते?
हाँ हम्म हम्म चलिए ठीक है।
पहली चीज
Rahul Gandhi पर प्रश्न, भारत जोड़ो यात्रा पर प्रश्न, कांग्रेस की सक्षम है नहीं है, सब पर प्रश्न, जवाब दीजिए।
आ, सबसे पहले तो जो सबसे अच्छी बात इन्होंने कही, कम से कम आज मेरे को अच्छा लग रहा है कि सवाल कांग्रेस से है, तो इसका मतलब विश्वास भी कांग्रेस है। ठीक, तो सवाल अगर ज्यादा है, अब आपको तीन चार चीजें मैं साफ बताता हूं। पहली बात जो आपने कही, एक बच्चे ने कहा कि भाई यात्रा भारत जोड़ो यात्रा पोरबंदर से लेकर के अगरतला तक क्यों नहीं हुई, तो मेरे दोस्त जल्दी ही होगी और अप्रैल के बाद हम लोग इसका भी आपको निर्णय कर देंगे, बता देंगे।
हाँ
तीसरी बात, आपने भारत जोड़ो की बात करी कि भारत जुड़ा हुआ है, तो भारत को भौगोलिक रूप से दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि जो तोड़ सके। जो तोड़ने की कोशिश करेगा हम उसको जान से मार डालेंगे, बहुत साफ सी बात है। तो ऐसा हाँ बिल्कुल, जो भारत को तोड़ने की बात करेगा भौगोलिक रूप।
जान से मार डालेंगे। अच्छा,
भारत आज की डेट में सांप्रदायिक रूप से, भारत आज की डेट में आर्थिक रूप से, भारत आज की डेट में बेरोजगारी के रूप में जिस तरीके की जो परिस्थितियाँ चल रही हैं देश में, जब हम विमर्श करते हैं महँगाई का, विमर्श करते हैं बेरोजगारी का, तब हमको हिंदू मुसलमान दिखा दिया जाता है। इस चीज के लिए इस चीज के लिए मैंने इसी ये, ये
आजकल तो वो दिखा रहे हैं रामचरितमानस,
उनके लिए तो बोल ही नहीं
शेर
आपके एक और साथी आरजेडी वाले दिखा रहे हैं,
सकते।
मतलब आठ साल तक मीडिया ने
आजकल तो ये भागते रहते हैं।
अंजना जी, अंजना जी, अंजना जी, मैं एक्चुअली एक्चुअली वो जो दामन पे कोई छींटा था ना,
एक सेकंड, आठ साल तक मीडिया ने प्रतिदिन हिंदू मुस्लिम बहस दिखाया, प्रतिदिन, प्रतिदिन। और और एक एक एजेंडा की तरह ये मत कहिए कि हर, हर बार इसका जवाब ये नहीं होता है। आठ साल तक,
बोल ले राजपूत जी, बोल ले
जी जी,
आठ साल तक, आठ साल तक प्रतिदिन हिंदू मुस्लिम बहस दिखाया है।
सुरेंद्र जी, बोल ले, कोई प्रतिदिन नहीं दिखाया गया था।
पिछले, मैंने पिछले डेढ़ साल से इन
अरे चलिए दूसरे दिन कर दिया होगा।
अपना जादू जब जनता पे नहीं चलता है तो किसी ना किसी पर तो ठीकरा फोड़ना ही रहता है।
बहसों का बॉयकॉट किया है। तो यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर कोई किसी को, किसी को प्रवचन न दे, जो स्वयं
बोलिए,
एक्चुअली
देश को हिंदू मुस्लिम बहस दिखा करके बांट रहे हैं, कम से कम वो लोग प्रवचन न दें।
बताइए सुरेंद्र जी, सुरेंद्र जी।
मैं मैं आपको बताऊँ कि जो आपने अभी कहा ना रामचरितमानस पे, इसी वजह से हमने कहा था कि दामन पे कोई छींटा ना खंजर पे कोई दाग।
हाँ
सच, हाँ हाँ हाँ, तो उस पे नहीं, हम हम तो बहुत, हम बहुत स्पष्ट, उस पे, इस पे चुप इसलिए, उस पे चुप इसलिए रहना है कि सामाजिक विमर्श के मुद्दे और धार्मिक विमर्श के मुद्दे सामाजिक नेताओं के लिए और धर्म के नेताओं के लिए छोड़ देने चाहिए।
अच्छा, वो नहीं उठाना है, उस पर चुप रहना है। आ, अच्छा अच्छा, उस पर चुप रहना है, उस पर ये नहीं पूछना है। हाँ अच्छा तो स्वामी प्रसाद मौर्य कौन से धर्म की बात कर रहे हैं?
सामाजिक वो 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 स्वामी प्रसाद जी से पूछिए, बहुत इस, न, वो स्वामी प्रसाद जी से पूछिए, ये मेरा विषय नहीं है, आप उनसे पूछे।
अच्छा समाजवादी पार्टी से नहीं पूछे सम... यही तो प्रॉब्लम है चलिए।
मैं आपको बहुत साफ सी बात है, मैं आपको फिर से कहता हूं कि भारत जोड़ो यात्रा सांप्रदायिकता के विरोध में थी और सांप्रदायिकता बढ़ी या नहीं बढ़ी, मेरे ख्याल से यहां पर सब लोग बैठे लोग जानते हैं और आप भी जानती हैं, अच्छे तरीके से जानती हैं, क्योंकि आप सैकड़ों नहीं हजारों बहस कर चुके हैं इसको मुद्दे को लेकर के।
हाँ उन्हीं से पूछा था। हम्म
एक बच्चे ने प्रश्न किया था मेरा कि साहब सौ सीटें आ पाएंगी या नहीं आ पाएंगी, तो बेटे एक बात हम बताते हैं कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, बारिंग यहां जितनी पॉलिटिकल पार्टी बैठी है सर तो संघ के हैं, आ, हर आदमी चुनाव जीतने के लिए वो बहुमत के लिए चुनाव लड़ता है और हम बहुमत के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। एक बात। दूसरी बात, कन्याकुमारी से कश्मीर तक और पोरबंदर से लेकर के अगरतला तक इकलौती पार्टी भारतीय जनता पार्टी के सामने हम खड़े हैं, तो हम पूरी तरीके से लड़ेंगे।
हाँ। ठीक
तीसरी बात, एक बच्चे ने डॉलर की बात करी थी, तो डॉलर चालीस रुपए में आएगा ये हमने नहीं कहा था, ये वादा जो था नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया था। अगर उस वादे को नहीं पूछें क्या, दो करोड़ रोजगारों के लिए नहीं पूछें क्या, महंगाई खत्म करने के लिए चार सौ रुपए के सिलेंडर पर किस तरीके का विदंडावाद होता था, आज बारह सौ रुपए का सिलेंडर है, कोई नहीं पूछ रहा। नहीं पूछे क्या? पूछेंगे हम सवाल, क्यों नहीं पूछे? और रिसेशन 2007 और 2008 में मनमोहन सिंह जी के समय में इससे भयानक आया था दुनिया में, तब हम लोगों ने पूरी अर्थव्यवस्था को मनरेगा देकर के क्या नाम संभाला था।
अब मैं उत्तर
इस बात की गवाह अंजना जी भी है।
एक चिंता उसमें भी जाहिर की गई आप लोगों की, ये जो पीढ़ी है इसने मोदी की सरकार देखी है, उसने मनमोहन सिंह की नहीं देखी है।
हाँ, यही मैं मैंने मैंने इसीलिए कहा आपसे, मैंने
कैसे युवाओं को आप कनेक्ट कीजिएगा? अरे ये तो बच्चा समझा रहा है कि क्यों रिसेशन चल रहा है,
मैं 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 जवाब वही दे रहा हूं, मैं आपसे वही तो कह रहा था कि ये जिम्मेवारी अंजना ओम कश्यप जी की है कि उन बच्चों को ये जरूर बताएं कि
वाह, अभी तक कह रहे थे कि मीडिया आप क्यों दिखाते हैं,
तो आप लोग क्या करेंगे?
2007 2000 हम आपके साथ रहेंगे
इनकी जिम्मेदारी आपकी है भाई।
इनकी कोई ज़िम्मेदारी नहीं है,
ना।
युवाओं के साथ कनेक्ट आपको बनाना है ना।
कबर खोदेंगे, कबर एयरपोर्ट पे बैठ के।
इनके लिए इनके लिए मुद्दे
क्रेडिबल क्रेडिबल लीडर्स, एक सेकंड,
मस्खरी
बनाना आपकी जिम्मेदारी
एक
मस्खरी अंजना अंजना जी बेसिकली
है।
क्रेडिबल लीडर्स, क्रेडिबल लीडर्स, हाँ क्रेडिबल लीडर्स तो आपको बनाने पड़ेंगे ना, जिन पर लोग भरोसा करें।
आपका वो अच्छा शो है, इसको मस्खरी क्यों करा रहे हैं भाई? हाँ हाँ बिल्कुल वही बात मैं आपसे वही बताता हूं।
कौन है वो चेहरा? हाँ
हमारे यहां चेहरा, कांग्रेस में चेहरा Rahul Gandhi है, समाजवादी पार्टी में चेहरा अखिलेश यादव है, क्या नाम उसमें जनता दल यूनाइटेड में चेहरा Nitish Kumar जी हैं
खड़गे जी नहीं है। चलिए,
ठीक है,
और उसमें डीएमके में चेहरा स्टालिन साहब हैं। हर पार्टी में प्रधानमंत्री पद का योग्य चेहरा है हर
ठीक है।
ये लीजिए।
पार्टी में, लेकिन हमारे लिए राहुल गांधी चेहरा है।
बहुत सारे प्रश्न आपसे किए गए,
मैं अब मैं
बाद में संसद के बाद क्या नाम जब चुनाव होगा तब तय हो जाएगा।
फिल्म सिटी से लेकर तमाम प्रश्न, मतलब रोजगार से जुड़े हुए प्रश्न, उस पर जवाब
बिल्कुल मैं मैं प्रयास करूंगा बिल्कुल। सबसे पहले मेरा एक भाई आया, उसने कहा है हाँ पे फिल्म सिटी बननी चाहिए और पूरे विश्व की सबसे अच्छी फिल्म।
और वो टाइमलाइन बताइएगा।
अब मैं बिल्कुल राम मंदिर भी आए गई, आप देखेंगी और टाइमलाइन ही पूछते थे काफी लोग, आपको नहीं कह रहा हूं मैं, तारीख नहीं बताएंगे, मैंने उत्तर दिया। मैं तीन बातें कहता हूं, भव्य राम मंदिर, जेवर एयरपोर्ट और साथ में फिल्म सिटी ऐसी आएगी कि हॉलीवुड भी फीका पड़ जाएगा, क्योंकि ईमानदारी की ताकत है भारतीय जनता पार्टी के पास। दूसरी बात, इन्होंने कहा कहीं अब बीच में ना बोले, देखिए प्लीज अंजना जी ऐसे हो नहीं पाएगा।
2018 में कहा था इन्होंने फिल्म सिटी बनाने के लिए, दो दो एमओयू साइन किए थे पांच पांच सौ करोड़ के, एक ईंट लगी हो तो बता दे कोई।
ठीक है, अब जवाब।
ठीक, 2024 के लिए ओवर कॉन्फिडेंट है, ये एक और प्रश्न आया था।
हाँ,
मैं आपको बताऊं, अभी तक हमारे पास जो ताकत है वो है L I C, L I C leadership, ideology और काडर। और मेहनत ऐसी होती है कि 24 घंटे आप लोगों के लिए समर्पित है हमारे प्रधानमंत्री, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी और सारे मुख्यमंत्री। और इसीलिए मीडिया कहता है जब परिणाम भी आते हैं विधानसभा चुनाव के, उसके बाद हम आगे की तैयारी करने लगते हैं। ये चुनाव से लेके जुड़ा हुआ मुद्दा नहीं है, हमारे दिल के तार जुड़े हुए हैं और करंट जो आता है आपके आशीर्वाद का आता है।
आपने एलआईसी का एक और एलआईसी है देश में, और अडानी के मुद्दे पर विपक्ष घेर रहा है, उस पर अभी तक पारदर्शिता नहीं आई कि कितना नुकसान हुआ, क्या मॉरिशस में कुछ कंपनियां थीं जिसके जरिए इन्फ्लेट किया गया शेयर्स को, और पता ही नहीं चल रहा है सर कुछ।
हाँ, एलआईसी है, हाँ मैं बोल लूं, मैं उस पर भी उत्तर दे देता हूं। एक और पता चलता अगर आप aaj tak देखती तो, <laughs> लेकिन आपने देखा।
aaj tak मैं, मैं खूब देख रही हूँ, क्या प्रॉब्लम, मतलब गजब हाल है।
सुनिए, सुनिए, आप सुनिए, सुनिए, मैं बताता हूं, मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं।
क्या अंजना जी, ये तो साफ साफ आरोप है।
सुप्रीम, अरे भैया आप भैया इटालियन पिज्जा खाइए मजे से, कोई दिक्कत नहीं है, जबरदस्ती कूद पड़ते। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करी और जजमेंट रिजर्व किया हुआ है।
आप इटालियन पिज्जा नहीं खाते हैं?
प्लीज शांत, आप चलिए।
नहीं नहीं, ये इटालियन पिज्जा नहीं खाते हैं।
हाँ नहीं, हम लोग रोटी खाते हैं, मक्के की खाते हैं, मिलेट की खाते हैं, आपको दिक्कत है क्या?
नहीं नहीं, कहा मुझे पता है, ये इटालियन पिज्जा छुप छुप करके जो लोग खाने वाले लोग हैं, संघ
आप खाइए चाइनीज, चाइनीज खाइए, हक्का नूडल टेंट के नीचे Rahul Gandhi छुपे थे।
हाँ ठीक है, वापस,
देखिए ये, ये देखिए, अरे चीन पे ये बात करेंगे,
की जो मानसिकता इटली से आई है, इटली से आई हुई मानसिकता की बात
अच्छा ठीक,
ये, ये देखिए यहां समझौता चल रहा है, है Rahul
कर रहे भाई आप यहां पर समझो
अरे वापस टॉपिक पे आइए, वापस टॉपिक पे,
Gandhi का। हाँ,
कितनी
टॉपिक।
नहीं टॉपिक जब बीच में इस तरह से रोका जाएगा,
कितनी वापस करेंगे?
सुप्रीम कोर्ट ने
हाँ तो चुप
एक एक एक
अडानी मुद्दे पर, अडानी
कराइए आप।
एक एक बार में
मुद्दे पर वापस, अब फिर सर,
मैं तो अपने मुद्दों पे प्रश्न का जवाब दे रहा था।
चाय पीना, झूला झूलाना, उसकी भी फोटो दिखा देना।
हाँ
अठारह अठारह बार प्रधानमंत्री का मिलना।
चलिए आप चुप कराएंगे तब बोलूंगा, मैं ऐसे चिल्ला नहीं सकता।
अडानी मुद्दे पर,
धन्यवाद। तो मैं केवल इतना कहना चाह रहा हूं, फाइनेंस मिनिस्टर वित्त मंत्री ने अदानी समूह पे जो भी कार्रवाई हो रही है उस पे बोला, सेबी ने बोला, एलआईसी ने बोला, एसबीआई ने बोला, और सबसे बड़ी बात है सर्वोच्च न्यायालय ने जजमेंट रिजर्व कर लिया। जो फैसला आएगा मान्य होगा, ये बात आपके समक्ष कह रहा हूं। लेकिन दुख क्या होता है मैं आपको बताऊं, Rahul Gandhi का मैं आपको वक्तव्य दिखा दूं। सर्वोच्च न्यायालय नरेंद्र मोदी जी चला रहे हैं और कल जो राहत मिली है पवन खेड़ा को, तो गलत कौन हुआ आप बताइए। जयराम रमेश ने कहा टाइगर जिंदा है, अरे टाइगर तो जिंदा है, चूहा कहां घुसा हुआ है ये बताओ, जो ये बोलता था ये बात। अब एक मिनट, एक मिनट अंजना जी, एक बात और कह दूं, चीन का मुद्दा भी इन्होंने उठाया था।
ठीक है, पूरा कर रहे हैं,
अब टाइगर को और चूहे को अगर उल्टा कर
अरे चलिए
हाँ
दें तो, अगर उल्टा कर दें अभी तो अभी तुरंत अवमानना हो जाएगी, एफआईआर हो जाएगी हमारे ऊपर, तुरंत एफआईआर हो जाएगी अगर टाइगर को
भैया, चलिए चलिए, हाँ गधे के ऊपर धारियां बनाने से टाइगर नहीं बनेगा, छोड़ दीजिए। सुनिए,
हो गया, जल्दी जल्दी जल्दी
हमने उल्टा कर दिया तो।
हाँ
अब कंक्लूडिंग रिमार्क्स।
से मैं आ रही हूँ आपके पास भी।
कंक्लूडिंग तो है, लेकिन बीच में तो
भाई मान लेंगे ना कि चूहा कौन है।
प्रभु प्रभु एक सेकंड।
देखिए, एक बात रोजगार की आई और मैं आंकड़ों से फिर से बताता हूं। ईपीएफ डेटा 2021,
ये देखिए फिर से आंकड़े,
आंकड़ों की बात ना करें क्या?
फिर से आंकड़े, फिर से आंकड़े,
क्या मतलब क्या करें अंजना जी आप बताइए। अच्छा,
वो घनश्याम तिवारी जब आंकड़ों की बात करते हैं इंडिया
जो आप पूछे तो आंकड़ों की
फिर से आंकड़े,
टुडे के सर्वे के आधार पे, तब ठीक है।
बात ना करें, हवा हवाई इधर उधर। Rahul Gandhi का
तो पूछिए उनसे,
फिर से
रॉकेट लॉन्च नहीं होता,
घनश्याम तिवारी को
आंकड़े,
इधर उधर मारते रहे हैं
कहिए आंकड़ों की बात ना करें।
देते रहो आंकड़े, आंकड़ों से पेट भरेगा।
भाई। प्लीज मैं आपको आंकड़े देना चाहता हूं क्योंकि जनता मैं समझता हूं चाहती है सुनना।
ठीक
दस साल सपा और बसपा की जब सरकार रही योगी जी के आने से पहले, सरकारी नौकरी दो लाख लगी। पांच साल में योगी जी ने पांच लाख नौकरियां दी। आप बताइए किसने ज्यादा नौकरी दी? दस साल में दो लाख और पांच साल में पांच लाख। दूसरी ईपीएफ डेटा, जो नई नौकरी लगती है प्राइवेट सेक्टर में हो या पब्लिक सेक्टर में हो, उसका डेटा मेंटेन होता है। 1.2 करोड़ नई नौकरी लगी 2021 का डेटा मैं दे रहा हूं, जाके चेक करिएगा। 36 करोड़ मुद्रा योजना के लोन। कभी पूछा है सपा की सरकार रही कितनी नौकरियां दी?
ठीक है, छोटे छोटे जवाब आप दो सबसे कंक्लूडिंग में।
इनसे पूछा राजस्थान में कितनी नौकरियां दी? नहीं बताएंगे।
ठीक
हमसे सवाल पूछेंगे कि आप बताइए और हम बताएंगे आपके सामने।
ठीक है
तीन वाक्यों का जवाब है। इन्होंने पहला कहा, इन्हीं की, की जुबानी आप लोगों ने सब सुना, इनकी ताकत है, बीजेपी की ताकत है एलआईसी। मैं आपको बताना चाहता हूं, अडानी जी की भी ताकत एलआईसी है। सैंतीस हजार करोड़ एलआईसी का पैसा, और ये आज का अखबार है, कहता है कि एलआईसी ने जितना पैसा उठाया था, लगाया था इनके ऊपर, लगभग पचास हजार करोड़ का ड्रॉप है। ये साधारण रकम नहीं है। दूसरी बात इन्होंने कही, जो कही रोजगार की बात कही, ये करीब सौ से डेढ़ सौ लोग बैठे हुए, एक सेकंड बीच में, सौ से डेढ़ सौ लोग बैठे हैं।
अपनी सरकार का आंकड़ा दे सकते हैं एक बार, केवल इतना दे दीजिए, दे दीजिए, हिम्मत नहीं है।
ये दुख की बात है जो सरकार कह रही है कि छत्तीस करोड़ लगभग हर वर्किंग क्लास परिवार में इन्होंने एक मुद्रा लोन दिया है।
हाँ
यहां डेढ़ सौ लोग बैठे हैं, एक आदमी हाथ खड़ा करके नहीं कह सकता कि उन्हें उसे उसे लोन मिला हो।
ये लीजिए, अपनी सरकार का आंकड़ा दीजिए। तीन बार सरकार बनी आपकी, बताइए।
और तीसरी और आखिरी बात, तीसरी और आखिरी, आखिरी बात, ये चाहे जितना भी प्रयास कर लें, अगर देश का प्रधानमंत्री ये सोच रखेगा कि आप जैसा पढ़ा हुआ पढ़ा लिखा युवा सिर्फ पकौड़े बेच सकता है, वो रोजगार नहीं कर सकता, तो
नहीं बताइए। चलिए मैं एक उत्तर
ठीक है,
ये ये कोई भी
दे सकता।
एक साथ लास्ट में, लास्ट में, लास्ट में पहले आप बोलिए,
चुनाव, कोई भी जीत जाए, वो आपका भविष्य नहीं बनाएगा।
अंजना जी, बात बड़ी साफ सी है कि एक व्यक्ति कहता है आंकड़ों पर बात मत करो, दूसरा व्यक्ति आंकड़ों की बात करता है।
पहले आप।
आप जिस मर्जी पे बात कर लीजिए, आंकड़ों पर बात करनी चाहिए, आंकड़ों पर बात कर लीजिए। डिजिटल पेमेंट में इंडिया नंबर वन है। जिस हंगर इंडेक्स में आप किन आंकड़ों की बात करते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। हंगर इंडेक्स में आपको मालूम है, जिस हंगर इंडेक्स में भारत बहुत नीचे है, उसमें पाकिस्तान ऊपर, उसकी असलियत क्या है? ऐसे आंकड़ों के आधार पर बात करें, हम विश्वास करें। बात यह कि वो लोग जो जॉर्ज सोरोस जैसे लोग हैं जो बाहर बैठ करके, और अब तो खुद जॉर्ज सोरोस ने कहा है ना, कोई किसी और ने आरोप नहीं लगाया, उन्होंने कहा कि हाँ मैं इंडिया में पैसा दे रहा हूं लोकतंत्र में, लोकतांत्रिक सरकार को गिराने के लिए। अंजना जी, बड़ी साफ सी बात है, 2019 में जो मुद्दे थे वही मुद्दे हैं और वही परिणाम आएगा जो 2019 में आया था।
चौबीस के लिए विदेशी ताकतों के साथ आप सरकार गिराने के लिए हाथ जोड़कर काम कर रहे हैं, आरोप है। जवाब दीजिए सिर्फ दो लाइन सर, फिर कंक्लूड।
अब ये संघ, संघ वाले तो यही कहेंगे ही कहेंगे, और तो कुछ कहना नहीं। जिस कांग्रेस ने एक पाकिस्तान के दो पाकिस्तान किए हो, जिस कांग्रेस ने पूरा स्वतंत्रता संग्राम लड़ा हो और देश को आजाद कराया हो, जिस कांग्रेस ने गोवा को हिंदुस्तान में मिलाया हो, सिक्किम को हिंदुस्तान में मिलाया हो, उस कांग्रेस के ऊपर अगर इस तरीके के निर्लज्ज और बेशरम आरोप लगते तो इस पर कोई जवाब देने की आवश्यकता नहीं
जॉर्ज सोरोस ने कहा, संघ ने नहीं कहा।
कंक्लूडिंग रिमार्क।
है। यहां पर चुनाव मुद्दों पर होगा, बेरोजगारी पर होगा, और जॉर्ज सोरोस जैसे लोग इन्हीं के अपने हो सकते हैं, हमारे तो कभी नहीं हो सकते, क्योंकि ये लोग इटली
बोल ले फिर वो भड़ास निकलेगी वरना बाद में।
कितने
ये देखिए,
और उस जगहों से पैसा पाते हैं, ऑलरेडी चीन से पैसा पाते हैं।
कांग्रेसियों के बेटे बेटी जॉर्ज सोरोस के उसमें हैं,
जॉर्ज, जो, जो एक
देखिए, अब मैं अपनी बात,
ठीक है, एक, एक
आखिरी बात, एक जॉर्ज सोरोस वाली बात समझना जरूरी है। देखिए 2018 में भारतीय जनता पार्टी ने बिना बहस के संसद में पारित कराया कि विदेशी लोग पॉलिटिकल पार्टीज को चंदा दे सकते हैं। आज तक इस पर बहस नहीं हुई।
ठीक है,
कोई नहीं बात,
तो ये लोग जॉर्ज
जवाब दीजिए,
ठीक है, आप देखिए,
सोरोस का नाम लेके
जवाब दीजिए।
सारी
गुमराह कर रहे हैं।
मैं सपा की बात का उत्तर जरूर देना चाहूंगा।
पार्टियां साथ थी उसमें।
मैंने इनसे पूछा आपकी सरकार रही कितनी नौकरी थी, नहीं बताई, कमियां बता रहे थे, लेकिन एक फर्क मैं बता देता हूं, अंत करूंगा उस बात से। मुख्यमंत्री से जब प्रधानमंत्री बने नरेंद्र मोदी जी, 21 लाख रुपए अपना था, वहां के सरकारी कर्मचारियों को दिया कि बेटियों को अपनी पढ़ाना। और दूसरे मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जब सरकारी बंगला छोड़ रहे थे तो 200 रुपए की टोटी चुरा के भाग गए। ये फर्क है। अब आप तय करिए, आपको ऐसा मुख्यमंत्री चाहिए, प्रधानमंत्री चाहिए जो आप प्लीज,
मजाक है। देखिए, ये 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 अंजना जी आपके शो में शोभा नहीं देता, इस तरीके की चीजें शोभा नहीं देती।
क्यों
अच्छा वो भ्रष्टा
फिर से मैं
शोभा क्यों नहीं देती भाई?
या भ्रष्टा
भाई नहीं शोभा देती,
कहता हूं कि अगर आरोप पुष्ट हुआ हो तो इस
भ्रष्टाचारी भ्रष्टाचारी परिवार
टोटी चुराना शोभा नहीं
बात को करें,
बोला,
देता है।
वरना अगर आप ट्रॉल्स की बात करेंगे तो ट्रॉलिंग वाला शो तो आपका नहीं है।
अब बीच में बोलने लगा। हाँ, ट्रोलिंग, ट्रोलिंग नहीं, ट्रोलिंग, ट्रोलिंग।
अजीब किस्म की बात है, विपक्ष के नेताओं को इस तरीके से नीच और
क्या भाई, देखिए मैं,
विदेशी साजिश का रोना रोएंगे या
निर्लज्ज टिप्पणी करना।
हाँ
फिर मुकाबला करेंगे, तैयार रहेंगे उसके लिए, क्योंकि हिंडनबर्ग हो, सोरोस हो, सब बोल रहे हैं देश पर।
सुनिए, मैं एक बात, मैं एक बात बता दूं, कैम्ब्रिज एनालिटिका, बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री का किस समय आना, और जॉर्ज सोरोस और मिया खलीफा और ग्रेटा थनबर्ग किसानी कर रही है आलू की, आपको मालूम है?
पूरे हिंदुस्तान में विदेशी कंपनियों को
और उसके बावजूद, उसके बावजूद मैं यहां पे बोल के जा रहा हूं, जनता का चिल्लाइए मत भाई, प्लीज चिल्लाइए मत,
अंजना जी, इजराइल की कंपनी चुनाव प्रभावित कर रही है भारतीय
बताइए, अब
कांग्रेस का हेडक्वार्टर
जनता पार्टी के
उनका
थोड़ी ना है, प्लीज,
पक्ष में।
जवाब देने का टाइम है सर, जल्दी से
ये तरीका है, बताइए
बताएं ना, इजराइल की कंपनी
आखिरी लाइन, आखिरी लाइन,
इधर
चुनाव प्रभावित कर रही है,
आखिरी लाइन, अब please sir, please
क्या
भाजपा के लिए चुनाव
sir,
कर रहे हैं भाई?
इजराइल लड़ रहा है।
please sir.
हाँ, मैं तब भी बोल के जा रहा हूं, ईमानदारी जब किसी व्यक्ति में होती है ना, हिमालय पर्वत की तरह ऊंचे हैं नरेंद्र मोदी जी, आप लोग आशीर्वाद देंगे, ऐतिहासिक जीत दर्ज करेंगे, 400 का आंकड़ा पार करेंगे, देख लीजिएगा।
चलिए इसी के साथ तालियों के साथ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे साथ चर्चा में शामिल होने के लिए। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए aaj tak.